हाय एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी pav bhaji की रेसिपी और जिसको हम बनाने वाले हैं एकदम स्ट्रीट स्टाइल, एकदम बाज़ार जैसी पाव भाजी बनकर तैयार होगी। जब आप इसको घर पर बनाएंगे तो बाज़ार के खाना तो भूल ही जाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं। पाव भाजी बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिए हैं, देखिए कुछ सब्जियाँ ली हैं। 250 ग्राम हमने मटर लिया, इसको हमने छील लिया। एक छोटे से साइज़ का फूल गोभी लिया है, इसको हमने कट कर लिया बारीक बारीक। एक बड़ी साइज़ की हमने गाजर लिया, इसको भी बारीक कट कर लिया। और यहाँ पर हमने लिया है आलू, दो बड़े साइज़ के बारीक कट कर लिया। एक शिमला मिर्च लिया है जिसको भी हमने बारीक कट कर लिया। यहाँ पर लिया है हमने देखिए बीट रूट लिया है, एक छोटे साइज़ का लिया है जिसको हमने कद्दूकश कर लिया। अब यहाँ पर एक मसाला तैयार करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं भोज ब्रांड का कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ मसाला बनाने के लिए। तो दो बड़े चम्मच हमने यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है और दो बड़े चम्मच यानी टू टेबल स्पून लहसुन का पेस्ट ऐड करना है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए स्ट्रीट में ये पेस्ट बनाकर रख लेते हैं, कश्मीरी लाल मिर्च और लहसुन का पेस्ट। इसमें ये चाउमीन में, पाव भाजी में यूज़ किया जाता है, जिससे कि इसका टेस्ट डबल हो जाता है कोई भी रेसिपी बनाते हैं तो। अब ये पेस्ट बनकर रेडी हो चुका था। अब यहाँ पर हमने एक प्रेशर कुकर लिया है, इसमें ऐड कर देना है ऑयल। तो यहाँ पर तीन से चार चम्मच हमने ऑयल ऐड कर लिया है, दो बड़े चम्मच बटर ऐड कर दिया है। और ये गर्म हो गए तो एक टीस्पून हमने यहाँ पर ज़ीरा ऐड कर दिया। ज़ीरे को हमने क्रैकल कर लिया है। अब यहाँ पर दो बड़े साइज़ के हमने प्याज बारीक से चॉप कर लिया है। यहाँ पर मैंने चॉपर में बारीक चॉप कर लिया है, आप हाथों से भी कट कर सकते हैं। और प्याजों को ऐड कर देना है, हल्का सा गोल्डन फ्राई होने देना है। इस तरह से कलर चेंज हो जाए इतना पकाना है। प्याजों का कलर चेंज हो गया है तो यहाँ पर हमने जो पेस्ट बनाया था ना वो सारा इसमें ऐड कर देंगे। और ये देखिए ये कलर के लिए ऐड किया जाता है, वो साबुत कश्मीरी लाल मिर्च को पीस कर लहसुन के साथ तब ये पेस्ट बनाते हैं, जिससे कि जो पाव भाजी का कलर है ना वो बहुत अच्छा आता है और टेस्ट भी एकदम निकल कर आता है। तो यहाँ पर हमने पाउडर के साथ बनाई है और देखिए अच्छे से इसको भून लिया है, क्योंकि साबुत हर किसी के पास नहीं होती और पाउडर तो ईजिली मार्केट में मिल जाता है। जब ये मसाला अच्छे से भुन गया मिर्ची का, और तब इसमें हमने टमाटर ऐड किए 250 ग्राम बारीक कट किए हुए। और टमाटर जल्दी गल जाए इसके लिए हमने यहाँ पर वन एंड हाफ टी स्पून यानी डेढ़ छोटा चम्मच नमक ऐड कर दिया। इससे हमारे जो टमाटर है ना बहुत जल्दी कुक हो जाएंगे, बहुत जल्दी गल जाएंगे। अब अच्छे से हमें इसको भून लेना है टमाटर गलने तक। तो देखिए पानी वगैरह ऐड नहीं करना है, जो टमाटर पानी रिलीज़ करेंगे उसी में ये गल जाएंगे और भुन भी जाएंगे। तो अब इसमें ऐड करना है हमें धनिया पाउडर वन टीस्पून। ये सभी मैं मसाले भोज ब्रांड के इस्तेमाल कर रही हूँ, बहुत अच्छे मसाले हैं, मुझे पर्सनली बहुत पसंद हैं। और वन टीस्पून हमें यहाँ पर हल्दी पाउडर ऐड कर देना है। अगर आप इनको परचेस करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और अब इसका एक मेन इंग्रेडिएंट है जो है pav bhaji masala, तो ये ऐड करेंगे। ये भी हमने भोज ब्रांड का लिया है। तो टू टेबल स्पून हमने pav bhaji masala ऐड कर देना है।
और अगर आप मेरा promo code use करते हैं इन मसालों को ख़रीदने के लिए RR17, तो आपको एक्स्ट्रा 17% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो फिर जल्दी कीजिए। अब देखिए मसालों को हमें टमाटरों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है, क्योंकि टमाटर गल चुके हैं और मसाला भी अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए, एक मिनट भून लीजिए। अब और भी अच्छी तरीके से हम हमें मसाले को भूनना है तो इसमें हमें ऐड कर देना है पानी। तो यहाँ पर मैं हाफ कप गर्म पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ पूरी रेसिपी में, आप गर्म पानी का ही इस्तेमाल कीजिएगा। देखिए अच्छे से इसको हमने अब भूनना है मसाले को। आधा कप पानी ऐड करने के बाद गर्म पानी से जो टेस्ट है ना वो किसी भी रेसिपी का, कोई भी रेसिपी बना रहे हैं, ख़राब नहीं होता। तो देखिए अब अच्छे से मसाले को हमें भून लेना है और इसी टाइम अब इसमें ऐड कर देना है हमें बीटरूट। तो यहाँ पर देखिए हमने एक मीडियम साइज़ का लिया था जिसको हमने कद्दूकश कर लिया, ये ऐड कर दिया। इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। और वैसे हमने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है, उससे आप कलर देख ही सकते हैं। हमने कोई एक्स्ट्रा कलर नहीं डाला है, बट फिर भी ये एकदम बाज़ार वाला जो मार्केट स्ट्रीट स्टाइल वाला जो कलर होता है ना पाव भाजी का, वैसे ही आया है। अब अच्छे से इसको हमने मिक्स कर लिया है। इसमें सारे वेजिटेबल्स ऐड कर देंगे। जो भी सब्जियां आपको पसंद हों वो आप सब्जियां ऐड कर सकते हैं और इसमें जो भी स्किप करना चाहते हैं वो स्किप कर सकते हैं। अब देखिए अच्छे से इसको हमने मिक्स कर लेना है। रेसिपी पसंद आ रही है प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही हमारी बहुत ही डिलीशियस रेसिपीज़ आती रहती हैं। और देखिए अब अच्छे से हमने मिक्स कर लिया वेजिटेबल को। हमें गलाने के लिए यहाँ पर हम पानी ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पर दो ग्लास पानी ऐड कर रही हूँ, क्योंकि हमें इसको गलाना भी है, बाद में पानी ऐड नहीं करना है। तो देखिए गर्म पानी मैंने यहाँ पर ऐड किया है दो ग्लास। अब इसको कवर कर देंगे, एक विसिल यानी एक सीटी लेना है हाई फ्लेम पर। उसके बाद 10 से 12 मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ दीजिएगा, जिससे कि सारी सब्जियां गल जाएंगी अच्छे से। तो अब देखिए खोल कर देख लेते हैं। और देखिए हमारी जो सब्जियां हैं यहाँ पर अच्छे से गल चुकी हैं। और अभी इसमें देखिए पानी बाकी है, जिससे कि हम इसको मैश करेंगे, घोंटेंगे। तो इसमें कोई भी पानी वगैरह बाद में डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब इसको हमें अच्छे से देखिए इस तरह से मैश कर लेना है, एकदम घोंट लीजिए किसी मैशर से, पोटैटो मैशर होता है उससे, या फिर इस तरह का कोई भी लेकर, या फिर चम्मच की मदद से, जैसे भी आप इसको घोटना चाहते हैं, मैश करना चाहते हैं, वैसे आप कर सकते हैं। ये देखिए अच्छे से हमने इसको मैश कर लिया है, अच्छे से घुट चुकी है पाव भाजी। तो बस अब हमने फ्लेम को ऑन कर लिया है और इसमें ऐड कर देना है वन टेबल स्पून बटर। बस अच्छे से हमें इसको पाँच मिनट और पकाना है और आधा लेमन जूस ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे।
ये देखिए हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और बस हमें यहाँ पर फ्लेम को बंद कर देना है। ये देखिए अभी ये पूरी तरह से नहीं पकी, अभी इसमें हम एक तड़का देंगे जो इसका टेस्ट को दोगुना कर देगा। तो अब लेना है हमें एक तड़का पैन, इसमें ऐड करेंगे टू से थ्री टेबल स्पून बटर। बटर यहाँ पर मेल्ट हो गया है तो अब इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून कसूरी मेथी। इसको हमें थोड़ा सा भून लेना है। तो बस फ्लेम को लो टू मीडियम कर लीजिए और अच्छे से भून लीजिए। तो ये देखिए यहाँ पर कसूरी मेथी अच्छे से भून चुकी है, जलाना नहीं है, सिर्फ हल्का सा भूनना है। अब फ्लेम को बंद कर दिया और वन टेबल स्पून यहाँ पर हमने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दिया। ये देखिए कलर बहुत अच्छा आएगा, एकदम निखर कर कलर आएगा। और तुरंत ही ये तड़का लगा दीजिए आप प्रेशर कूकर के अंदर। तो ये देखिए पाव भाजी में हमने ये तड़का लगा दिया है और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। कलर आप देख सकते हैं, एकदम स्ट्रीट वाली पाव भाजी हमारी घर पर बनकर तैयार हो चुकी है। बस इसमें थोड़ा सा कट किया हुआ हरे धनिया ऐड कीजिए और ये देखिए परफेक्ट पाव भाजी बनकर तैयार है। तो बस इसको साइड कर देंगे। यहाँ पर हम पाव सेक लेते हैं। तो देखिए हमने पाव लिया है, इसको बीच में से कट कर लेंगे इस तरह से। ये हमने कट कर लिया है। अब यहाँ पर एक तवा रखा है, इसमें वन से two table spoon butter add कर लीजिए। बटर को यहाँ पर मेल्ट होने दीजिए, फ्लेम को लो टू मीडियम कर लीजिए ताकि बटर जले ना। अब इसमें हमें थोड़ी सी पाव भाजी ऐड कर देनी है, जो हमने भाजी बनाई है ना वो थोड़ी सी ऐड करेंगे ताकि कलर अच्छा आए और टेस्ट भी बहुत अच्छा आए। इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे, बस हल्का सा पकाना है बटर के अंदर। और अब इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा हरे धनिया और बस इसको मिक्स करना है। और बस इसमें सेक लेना है हमें पाव जो हमने कट कर कर रखा हुआ था। ये देखिए इस तरह से दोनों साइड से फ्लेम हाई कर कर अच्छे से पाव को सेक लीजिए। तो बस आपको मज़ा आ जाएगा ये पाव भाजी खाकर और आप बाज़ार वाली पाव भाजी तो बस भूल ही जाएंगे और घर में ही आप ये पाव भाजी बनाना पसंद करेंगे। तो बस यहाँ पर दोनों साइड से हमने इसको सेक लिया है। ये देखिए हमारा मज़ेदार सा पाव सेक कर तैयार हो चुका है। और ये देखिए हमारी पाव भाजी एकदम स्ट्रीट वाली बनकर तैयार है। थोड़े से कट किए हुए प्याज ऐड कीजिए, नींबू ऐड कीजिए। ये देखिए इस तरह से पाव भाजी के अंदर थोड़ा सा लेमन जूस भी ऐड कीजिए, बटर ऐड कीजिए और ये हमारी मार्केट वाली प्लेट बनकर तैयार है पाव भाजी की। तो बस घर पर ही आप इसको बनाइए और सबको खिलाइए। बच्चों की तो मोस्ट फेवरेट होती है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और जब भी आप ट्राई करते हैं ना तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।